तुमसे यही उम्मीद थी अरे मेरे कहने का मतलब यह नहीं था मेरा मतलब था कि हमारे लिए कर जाओ पूजा तुम यहां तुम यहां मैं अंदर आ सकते प्लीज पूजा अरे मैं अभी तुम को ही कॉल कर जाता पर तुम यहां क्या कर लेगा अंदर आजाओ क्या हुआ है तुमें और तुम इतनी घबराई होगी क्यों हो और यह चोट वो मेरे हैसमेंट मुझे मानने के लिए मेरे पीछे पड़ा है वो मुझे जान से मार देगा पर क्यों और ऐसे कैसे मार देगा तुमने पुलिस टेशन में इन लिकाई कि उसने तुम पर रहाथ उड़ाया मैं ऑखुद एक पुलिसवाला है मैं ऐसी गलती नहीं कर सकती तो वो मुझे पंका मार देगा लेकिन वो ऐसा क्यों करेगा वाज तुमसे बहुत प्यार करता यह हसबन का दिखावेगा प्यार होता है इन पर तो ना भरोसा ही नहीं करना चाहिए तुम्हारी हर बात घुंकर मेरे उपर क्यों आ जाती है तुम्हारे दिल में चोर है तो तुम सारी बात अपने उपर ले लेते हो मैं क्या गरूँ लेकित अब इस से बात कर ले पूजा, क्या हुआ है, साफ साब बताओ चुलिए, I am pregnant क्या? आभी ये तो खुशिय के बात है फिर वो तुम्हारी जान के पीछी क्यों बढ़ा है मेरे अजमें इसी मंद टेस्ट करवाया है और उनका रिपोर्ट साही नहीं था मतलब? वो कभी बाप नहीं बन सकते क्या? मतलब? इस बच्चे का बाप? कोई हो रहा है? क्यासी हो रहा थो तु? ऐसा काम करोगी तो कोई भी हस्बें नाराज होगा ना? और तुम इसको कुछ कहते क्यों नहीं? अरे मैं क्या बोलू अब? और मेरे हिसाब से तुमको भी इस सब में नहीं पढ़ना चाहिए अरे उसकी लाइफ है उसका डिसीजन पर मुझे जानना है कि इस बच्चे का बाप कौन है? पूजा, बताओ कौन है इस बच्चे का बाप? मैं, वो... वो... मैंने कहा था ना हम लोग पकड़े जाएंगे बस! एक शब दोड नहीं कुछ दिन और चुपनी रह सकती थी? अगर ऐसे बताएगी तो पकड़े ही जाएगे ना अच्छा इसलिए तुम्हे और उर्फनेज नहीं जाना था और इसलिए तुम्हे बच्चा भी नहीं चाहिए अब मुझे पता चल रहा है कि ओफिस के बहाने तुम्हारा टाइम इस्पेंड कहा हो रहा था हाँ लेकिन तुमको मेरे जैसा ही बच्चा चाहिए था ना पहले जब मैंने तुमसे बोला एक बेबी अडब्ट करने के लिए तुमने मुझे हमेशा मळां के दिया कि नहीं अपना खुण अपना होता है तुम्हें मेरे जैसा बच्चा चाहिए दरहा जिसके मेरे जैसे बाल हो मेरे जैसे смयल हो इसा हैंसम हो तुम एसा बच्चा दोगे अब इसके साथ अफेर करके अफेर के बिना बच्चा कैसे पैदा हो सकता है मैं कोई बाबा हूँ जो इसे सेफ देता के लिए बेटा खाले बच्चा हो जाएगा नतास तू मेरा आश्रवाद तेरे साथ है कैसी पागलो जैसी बाते कर रही हो तुम यार बस करो शरम नहीं आरी दुमें और तुम तुम्हें शरम नहीं आती जरा भी शादी शुदा होते हुए एक शादी शुदा मर्द के साथ अफेर करते हुए मैप मैं तो सर के स्क्रेटी हूँ न और इनकी बात मैंने कभी नहीं टाली और इन्हों ने कहा तो मैं मनना नहीं कर पाई हाह स़ह है मतलब यह जो बोलेंगे वह तुम करोगी एचे मैप कमाल है से शरम करो शरम मेरा यार तुम भी खुशी के मौक पर ऐसी कैसी बाते कर रही हो खुशी का मौका? यए खुशी का मौका है ठीक है, इत काम करते है तुम दोनो ना, निकलो यहाँसे यह मेरा भी दा Means, बता दिए मेरे वो कोट में बताना न지 निकल यहाँसे, चलो दिदी, हम तिनो यह आणसे नहीं रह सकते इसी घर में SHUT UP! GET OUT! निकल जाओ यहाजे! निकल जाओ यहाजे! मीरा! क्या हो गया? सपना देख रही हो गया? एक बात बताओ अगर इस बच्चे का बाप तुमारा हस्बंड नहीं है तो फिर कौन है? नाम तो पता हो गा न उसका एक ही बाप है न? प्लीज मीरा! यह उसका भी नाम नहीं पता दुमें मीरा! नाम तो पता दो ते क्या हो गया है तुमको? कैसे बात कर रही हो? क्या हो गया है? Sorry Sorry I'm okay I'm okay Pooja तुमारे इस बच्चे के बाप का नाम तो बता दो ना प्लीज प्लीज मैं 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 आपको उसका नाम नहीं बता सकती नहीं तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी? अरे बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है तुम क्यों बेकार की बातों में टेंशन ले रही हो? अकर उसको नहीं बताना है तो कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई टेंशन नहीं है कोई परोप्रम नहीं है तुमें बोलोगा भी कुछ? या एसे ही घुरती राओगी बोलोगे अब तुम मैं क्या बोलू? मैनने मीटिंग कैंसल कर दी है चलो चलते और्फरेज सीरियसली? तुम्हे अब भी और्फरेज जाना है? क्यो? अब क्या हो गया? मेरे सामने ने जदा शरीप बनने की कोशिश मत करो गल्ती पकड़ी गई है ना तो मान लो तो कौन सी गल्ती मान लो? फिर ड्रामा कर रहे हो यार देखो इस वक्त ना मेरा दिमाग बहुत सारी जगाओं पर काम कर रहा है ओफिस में क्या चल रहा होगा? मीटिंग कैंसल कर दी और्फरेज जाना अरोपा से पूजा हाँ अब आई ना असली टेंशन सामने कब से चल रहा तुम्हारा उसका? देखो अगर तुमसे बच्चा नहीं हो रहा है ना तो इसका मलब यह नहीं कि मैं हर जोगा ट्राइ करता फिरूंगा और जब से उसने बताया कि वो पेंगनेंट है तो मुझे शक के निगाहों से देखे जा रही हो देखे जा रही हो तुम्हारा सही है एक तो चोरी उपर से सीना चोरी बस बहुत हो गया अब खतम करो खतम ठीक है तुम्हें जो सोचना है ना यहां खड़े हो कर सोचो मैं जा रहा हूँ अगर तुमसे बच्चा नहीं हो रहा है ना तो इसका मतलब यह नहीं कि मैं हाथ जगा ट्राइ करता फिरूंगा प्रूंगा प्रूंग प्रूंग मेरी बच्छे से बहुत कंफ्यूजन के एठ हो गया मुझे आपको सब सच बता देना चाहिये था मैं सर के डर के वज़े से कुछ नहीं बोले Actually मैं सर के साथ जबी भी बाहर किसी मेटिंग्स में जाती थी तो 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 क्या उसे सुनना है सब ज़्यादा तर टाइम मेरा सर मेरा ज़्यादा तर टाइम सर सर के ड्राइबर प्रदीप के साथ गुजरता था सवक्त सर बिज़ी होते थे और फिर मुझे पता ही नी चला कब मुझे उससे प्यार हो गया क्या? सर प्रदीप को जॉब से बाहर ना निकाल दे इसके बज़े से मैं चुप थी मेरे चुप होने के वज़े से ये सब कुछ होगा मुझे पता नहीं था सर तो मुझे अपनी सिस्टर के तर ट्रीट करते है मेर्सा फिए स्थी TV है उYU कि भी मोझे उड़ी है इस्थी Nhहु करते है प्रदें है अंसर बत्क्तु करते है तुम्हारी गल्ती नहीं है, शायद वो ड्रस्ट में कमानी पाया, कमाये तो सिर्फ थोड़ा बहुत पैसा, जिसके पीछे मैं रात दिन भागता रहा, लेकिन आज समझ में आ रहे हैं, कि पैसा कमानी की चक्कर में मैंने कितनी किमती चीज पीछे छोड़ती हैं, अगर थोड़ा वक्त मैंने अपने रिष्टे को दिया होता ना, तो उस रिष्टे की मस्बूती के सामने ये शक जैसी बीमारी, कभी टिकती ही नहीं, I am sorry, I am so sorry. ट्रोड़े प्रावल झाल झाल